Hello friends, welcome to my YouTube channel Basic Electrical. आज के जो हमारे वीडियो का टॉपिक है the difference between 220 volt and 440 volt AC supply के बारे में। तो हम जानते हैं कि हमारे जो घरों में सप्लाई आती है वो 220 volt AC supply आती है, ठीक है। तो और 440 वोल्ट सप्लाई का मतलब क्या होता है इसके बारे में भी हम जानेंगे। तो पूरी इन्फॉर्मेशन के लिए वीडियो के अंत तक बने रहें दोस्तों। तो सबसे पहले हम जानते हैं कि लाइन वोल्टेज क्या होता है और फेज वोल्टेज क्या होता है हमारे पास। तो लाइन वोल्टेज जैसा हम बता रहे हैं, यहाँ पे आपने देखा होगा यहाँ लाइन वोल्टेज और फेज वोल्टेज लिखा है, ओके। तो सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं फेज वोल्टेज के बारे में। तो phase voltage is the measured between the phase and neutral, okay. So the phase voltage is measured between the phase and neutral, that is called the phase voltage, while the line voltage is measured between the two phases is called the line voltage, okay. So first we have to know about this. This is the three phase system, okay. This is three phase system, okay. So in the distribution line जो आपके घरों में सप्लाई आती है वो 3 फेज 4 वायर सिस्टम होती है, जिसमें आपके 3 फेज और एक न्यूट्रल वायर होती है। तो आपने ये आपका फेज R Y B और जो हमारे एक पॉइंट है इसमें यहाँ पे ये तीनों शॉर्ट है इस पे, तो ये हमारा न्यूट्रल। तो हम जो हमारे घरों में सप्लाई आती है वो क्या होती है, 3 फेज 4 वायर सिस्टम होती है, 3 फेज 4 वायर सिस्टम, ओके। तो कभी कभी इंटरव्यू में ये पूछा जाता है जो सप्लाई होती है डिस्ट्रीब्यूशन लाइन में 3 फेज 4 वायर सिस्टम होती है, क्योंकि उसमें 3 फेज एक न्यूट्रल वायर होते हैं। दूसरी बात हम बात करते हैं कि अगर आपको यहाँ पे 3 फेज दिख रहा है RYB, तो हमने इस फेज, एक फेज पे और एक न्यूट्रल पॉइंट, इस दोनों को मेज़र किया, ओके। तो एक फेज और एक न्यूट्रल के बीच में हम मेज़र करते हैं तो इसके बीच की जो वोल्टेज आती है वो 220 वोल्ट आती है फेज वोल्टेज, ओके। अगर मैंने आपको बोला कि हमने मेज़र किया है जो वोल्टेज वो एक फेज और एक दूसरे फेज से हमने मेज़र कर रहे हैं अगर वोल्टेज मल्टीमीटर के थ्रू, तो 440 वोल्ट, ओके।
बट ऐसा नहीं होता है, 440 वोल्ट नहीं आएगा। क्यों? क्योंकि दोनों फेज जो है आपके, ऐसा नहीं है कि इस 220 और 220 का हमने ऐड कर दिया तो 440 वोल्ट होगा। ओके, तो जब दो फेज के बीच में अगर मेजर्ड कर रहे हैं वोल्टेज तो हमारा क्या होता है, लाइन वोल्टेज। ओके, तो यहाँ पे हमारा 220 वोल्ट क्या है, 220 वोल्ट हमारे पास जो दिया गया है वो क्या है, 220 वोल्ट हमारा फेज वोल्टेज है। तो हम लाइन में कैसे कन्वर्ट करते हैं, 220 इंटू √3, और √3 की वैल्यू कितनी होती है 1.732, और ये 220। तो इसको आप जब कन्वर्ट करोगे तो VL की वैल्यू आएगी 381। ओके, तो हमारा जो है ये दोनों के बीच के जब आप ले रहे हैं तो ये हमारा पास कितना आ रहा है 381, not 440। Okay, next हम बात करते हैं, अगर हम लाइन वोल्टेज 254 अगर लेंगे, हमने 254 लेना है, अगर वोल्टेज हमारा 254 है तो उस केस में अगर हम मल्टीप्लाई करते हैं √3 से तो ये हमारा आता है 440 वोल्ट, 440 वोल्ट आएगा। जब हम कंसीडर करते हैं कि हमारा सप्लाई वोल्टेज 254 हो तब हमारा 440 वोल्ट आएगा। हम ऐसा नहीं बोल सकते कि दो फेज के बीच में हमने मेजर किया तो वो 440 वोल्ट होगा। सो इस केस में हमारा 440 वोल्ट। अब यहाँ हमने देखा है इसमें क्या है, ये स्टार कनेक्शन है। क्या है, स्टार कनेक्शन। और स्टार कनेक्शन में हमारे पास क्या होता है, जो हमारा VL होता है वो क्या होता है, √3 into V phase. So VL is equal to √3 V phase and IL is equal to I phase. तो स्टार कनेक्शन में ये हमारा कंडीशन होता है, VL is equal to √3 V phase and IL is equal to I phase. तो इंटरव्यू में आपको क्या बोलना है, जब भी आपसे पूछा जाए कि 220 वोल्ट और 440 वोल्ट में क्या डिफरेंस है, तो 220 वोल्ट और 440 वोल्ट में डिफरेंस ये है कि हमारा जो 220 वोल्ट होता है वो क्या होता है, फेज वोल्टेज होता है। तो उसको हम क्या करते हैं, अगर फेज और न्यूट्रल के बीच में हम कंसीडर कर रहे हैं तो उस केस में हमारा आता है जो फेज और न्यूट्रल के बीच वो 220 आएगा। लेकिन अगर हम दो फेज के बीच में मेजर करते हैं तो उसके बीच में हमारा 381 के अप्रॉक्स में वोल्टेज आएगा। तो 440 का बात होता है वो लाइन और फेज वोल्टेज पे, इसलिए हमें इंटरव्यू में जवाब देना है कि phase voltage is measured between the phase and neutral and line voltage is measured between the two phases, that is called the line voltage. तो ये आपको इंटरव्यू में जवाब देना है। सो उम्मीद है इस छोटे से वीडियो से पूरी इंफॉर्मेशन मिल गई होगी। So thank you very much. Please like and subscribe my channel Basic Electrical.